नगर निगम की रिमूवल कार्रवाई के दौरान एक बड़ा हादसा हुआ, जिसमें पोकलेन पर बिल्डिंग का स्ट्रक्चर गिरने के कारण ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे में घायल ड्राइवर का निजी अस्पताल में इलाज जारी है। देखिए खास रिपोर्ट। नगर निगम की रिमूवल कार्रवाई के दौरान बड़ा हादसा हुआ, जिसमें अवैध निर्माण को पोकलेन से तोड़ने के दौरान पूरा स्ट्रक्चर भरभरा कर पोकलेन पर आ गिरा। इसमें पोकलेन चालक संजय लाल वर्मा घायल हो गए। इसके साथ ही एक अन्य निगम कर्मी भी घायल हुआ है, उन्हें अस्पताल भेजा गया। कार्रवाई के दौरान मौके पर नगर निगम की भवन अधिकारी गजल खन्ना मौजूद थी। घटना की सूचना मिलते ही अपर आयुक्त संदीप सोनी मौके पर पहुंचे। घायल ड्राइवर को तत्काल इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। निगमायुक्त प्रतिभा पाल ने कहा कि हादसे को लेकर जवाबदारों को नोटिस जारी किए जाएंगे। हादसे पर बीआई और बीओ को नोटिस जारी करने के साथ ही घटनाक्रम की जांच का जिम्मा अपर आयुक्त संदीप सोनी को सौंपा गया। आयुक्त प्रतिभा पाल ने बताया कि हादसे में घायल कर्मचारी भी खतरे से बाहर है और नगर निगम उनका बेहतर से बेहतर इलाज करवाएगी।
स्कीम नंबर 140 में एक अवैध निर्माण पर आज कार्रवाई की जानी थी, जिसमें बगीचे की ज़मीन पर किसी ने अवैध निर्माण करके पूरा मकान बना लिया था। लगभग चार मंजिला इमारत थी वो। उसी में कार्रवाई के दौरान वो इमारत पूरी जैसे ही हटाई होगी ड्राइवर ने जो पोकलेन चला रहे थे जेसीबी के, तो वो पूरी बिल्डिंग उनके ऊपर ही गिर गई वाहन के। उसमें उनको चोट आई है, घायल हैं और बॉम्बे हॉस्पिटल में तत्काल उनको भर्ती कराया गया है। अपर आयुक्त खुद मौके पर रहे, वहाँ देख करके कराया है। उनका इलाज चल रहा है। हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि वो सेफ रहेंगे। अभी आउट ऑफ डेंजर हैं, डॉक्टर से जो हम लोगों की बात हुई है। बाकी दुर्घटना है, कई बारी रिमूवल के समय इस तरीके की बिल्डिंग्स को आप जज नहीं कर सकते कि किस तरीके से वो बिहेव करेंगे, तो इसी तरीके से दुर्घटना हुई है। ड्राइवर की जीवन ठीक है, मतलब वो सुरक्षित हैं और जो मलबा वलबा है वहाँ से हटाने की कार्रवाई की जा रही है। उनका इलाज नगर निगम ही करा रहा है, उनको बॉम्बे हॉस्पिटल में इसलिए तत्काल भर्ती भी कराया गया है। तो आगे जो भी ऐसी व्यवस्था बनेगी हम लोग उस पर सहानुभूति से विचार करेंगे। वो नगर निगम परिवार के ही कर्मचारी हैं।
कुल मिलाकर हादसे में घायल निगम कर्मी की हालत खतरे से बाहर है और इंदौर नगर निगम घायल ड्राइवर का बेहतर से बेहतर इलाज करवाएगी। Bureau report, MP news TV, Indore.